चेहित बच्चों इस समय आप लोग महामना इस्चुट के यूटूब चैनल से जुड़े हुए हैं और इस चैनल में मैं आपका स्वागत करता हूँ आज हम लोग क्लास टेंथ हिंदी माध्यम गनित थोड़ चैप्टर दो चरवाले रैखेक समीकरण युग्म के प्रसनावली 3.6 के पहले का थोड़ पार्ट हम लोग देखने जा रहे हैं ये पूरी की पूरी प्रसनावली ही बहुत इंपॉर्टेंट है इसको बहुत अच्छी तरह से समझना है और थोड़ा सा टफ है इसलिए आपको बहुत ध्यान पुरुवक समझना है ध्यान देंगे तभी आपको बात समझ में आएगे लेकिन इसके पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे बिल आइकन को भी प्रेस करें और वीडियो को मैक्सिमम स्टूडेंट तक सेयर करें किसी प्रकार की कोई दिक्कत सबज में आती है तो आप कमेंट करके हम बतावें और वीडियो को लाइक जरूर करें तो चलिए सुरू करते हैं प्रसनावली 3.6 के क्वेस्चन नमबर वन का थर्ड पार्ट और वन का थर्ड पार्ट लेकिन इसके पहले जो निर्देश दिये हुए है जो डायरेक्शन दिया गया है वो यह है कि निमन समीकरणों क युग्वों को रैखिक समीकरण युग्व के रूप में बदल करके हल करिये यानि जो समीकरण दिये गए हैं उन समीकरणों को हमें रैखिक समीकरण युग्व के रूप में परिवर्तित करने के बाद इसको हल करना है तो जैसा कि हम लोग पिछले वीडियो में देखे थे कि हम लोग कुछ माल लिए थे और बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर माल लेंगे देखें हम मान लेते हैं 1 upon yax is equal to p और देखिए y y को हम मान लेते हैं क्यों? y is equal to k्यों? तो जब इस तरह का परिवर्तन हम कर देंगे तो यह राइखिक समीकर युग में परिवर्तित हो जाएगा देखिए क्या मिलता है 4 by yax है न ध्यान दीजेगा 4 by yax को हम लिख सकते हैं 4 into 1 upon yax तो 4 है 1 upon yax के जगह पे हम रख देंगे p प्लस है 3 y के जगह पे रख देंगे q is equal to हो गया 14 equation number 1 फिर आगे हम बढ़ते हैं यह यहाँ देखिए 3 by yax है तो इसको हम लिख सकते हैं 3 into 1 by yax तो 1 by yax के जगह पे हम कर देंगे p और minus हो गया 4 y के जगह पे q और यह हो गया 23 यह हो गया आपका equation number 1 और equation number 2 अब यह समीकरण 1 और 2 हमको मिल गये हैं अब इसको सालब करने के लिए हम करेंगे क्या कि हम प्रतिस्थापन विदी से इसको हल कर रहे हैं समीकरण 1 से हम p का या q का मान निकाल लेते हैं और निकाल करके समीकरण 2 में रखते हैं और रख करके हल करते हैं देखते हैं कि क्या मिलता है तो चलिए समीकरण एक से यहां हम लिख देंगे समीकरण एक से देखें समीकरण एक से यहां पी की वैलू अगर हम निकाले तो 4P is equal to ध्यान देजिए यह 14 और 3Q बराबर के दूसरे तरब चला जाएगा तो माइनस 3Q हो जाएगा अब यहां से पी की वैलू निकालेंगे 4 अपोजिट साइड में जाएगा तो 14 माइनस 3Q अपान 4 हो जाएगा तो समीकरण एक से पी का मान निकल गया अब यहां पी का मान हम समीकरण 2 में रख देंगे तो समीकरण एक से हमने पी का मान निकाला है और निकाल करके हम समीकरण 2 में रख रहे हैं देखिए समीकरण 2 में क्या है 3 अब पी की वैलू हम रखते हैं पी की वैलू है 14 माइनस 3Q अपान 4 और माइनस हो जाएगा 4Q बलकि इसको हम इधर के तरफ लिख रहे हैं तो यह देखें, यह है 3 और P की value हम रख दे रहे हैं, 14-3Q by 4, माइनस हो गया 4Q, इज कल्टू हो गया 23, अब देखें क्या करेंगे, यहाँ अपान 4 है, बटा में 4 है, तो बटा में 4 नहीं होना चाहिए, तो इसलिए हम 4 से दोनों पच्छों में गुड़ा कर देंगे, तो यह 4 कट जाएगा, तो चलिए 4 से गुड़ा कर ध्यान दीजिए, जब इसमें हम 4 से गुड़ा करेंगे, तो 4 से 4 कट जाएगा, अब यह हो गया 3, यह हो गया 14 माइनस 3 क्यों, अब फिर 4 से इसमें भी मल्टिप्लाई कर देंगे, तो 4 फोर जा 16 हो गया, 16 क्यों, अब फिर 4 से इसको मल्टिप्लाई करेंगे, तो 23 में 4 से मल्टिप्लाई करेंगे, क्या हो जाएगा, चारते हैं 12 हो जाएगा और 4 दुना 8 एक 9 बान भी हो जाएगा ठीक है अब जो है इसका multiply किसे अंदर तो फिर ये हो जाएगा 14, 42 हो जाएगा और माइनस हो गया 9Q और माइनस हो गया 16Q और ये is equal to हो गया 92 और देखिए जड़ा माइनस 16Q और माइनस 9Q दोनो माइनस है तो दोनो जुट जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस 25Q और ये है 92 और माइनस है 42 अब 92 मेंसे 42 माइनस कर लिजे चलिए धरम आते हैं तो माइनस 25Q 25 Q है और 92 माइनस 42 क्या 50 हो जाएगा ये हो गया आपका 50 तो Q की वैलू अगर हम निकालते हैं तो 50 अपान माइनस 25 तो 25 से इसको कट करेंगे तो ये हो जाएगा 25 दूना 50 यानि Q की वैलू हो गई माइनस 2 लेकिन Q का मान किसके बराबर था Q की वैलू Y के बराबर थे तो अब हम Q के जगा पे Y कर देंगे 5 is equal to हो गया माइनस 2 Y की वैलू निकल गई अब ही ये जो Q का मान निकला है इस Q के मान को या तो समीकरण 1 में रख दीचे या समीकरण 2 में रख दीचे किसी भी समीकरण में रख दीचे पर समीकरण 1 में हम रख देंगे तो देखिए क्या मिलेगा समीकरण 1 में रखने पर 4P प्लस 3 इंटू Q की वैलू है माइनस 2 is equal to हो गया 14 ये हो गया 4P और ये देखिए 3 इंटू माइनस 2 माइनस 6 is equal to 14 तो ये हो जाएगा 4P is equal to माइनस 6 को अपोजिट साइड में ले जाएगे तो प्लस 6 हो जाएगा तो 14 प्लस 6 हो जाएगा 20 यानि P की वैलू हो गई 20 बाई 4 4 से इसको कट कर दिजिए ये हो जाएगा 4 5 सा 20 यानि P की वैलू 5 आगई और P P कितने के बराबर था तो P 1 अपान X के equal था यहां लिख द अब दोनों साइड का रिवर्स कर देते हैं तो व्यूत्करम कर देते हैं तो व्यूत्करम कर देंगे तो 1 अपान X का व्यूत्करम X हो जाएगा और 5 का 1 अपान 5 हो जाएगा तो इस प्रकार यहां पर हम लोगों को आंसर मिला देखें आंसर में X की वैलू मिली है X is equal to 1 by 5 और Y की वैलू मिली है minus 2 तो इस प्रकार question number 1 का जो third part था यह one का third part साल्व होता है अब हम लोग 4th part को देखेंगे 4th part में दिया हुआ है 5 अपान X minus 1 प्लस 1 अपान Y minus 2 is equal to 2 और दूसरा दिया हुआ है 6 अपान X minus 1 minus 3 अपान Y minus 2 is equal to 1 देखें यहां भी हम मान लेते हैं यहां मान लेते हैं और देखें क्या मानते हैं समझे आप 1 अपान X minus 1 को हम P मान लेते हैं और यह पहला वाला देखें यहां 1 अपान X minus 1 को हम P मान लेते हैं और 1 अपान Y minus 2 को हम Q मान लेते हैं फिर रख रहे हैं देखें क्या मिलेगा यह सामने देखें यह इसको हम लिख सक हैं 5 into 1 upon x minus 1 तो 5 तो है और 1 upon x minus 1 के जगह पे P हो जाएगा प्लस 1 upon y minus 2 के जगह पे Q और यह हो गया 2 equation number 1 लिखती है अब इसके बाद हम यहां पर आते हैं तो यह है आपका 6 into 1 upon x minus 1 तो 1 upon x minus 1 को हम P लिख देंगे और minus हो गया 3 और यह देखिए 3 into 1 upon y minus 2 तो y minus 2 को क्यों लिख देंगे यह हो गया equation number यह equation number हो जाएगा 2 समीकरण 1 में अगर हम 3 से गुड़ा कर दें और समीकरण 1 में 3 से गुड़ा करके समीकरण 2 को जोड़ें तो प्रतो बिलोपन विधी से बड़ी आसानी से यह साल्ब हो जाएगा तो चलिए समीकरण 1 equation number 1 को 3 से मल्टिप्लाई करने है तो यह हो जाएगा 15P और प्लस यह हो जाएगा 3Q और 3 को 2 से मल्टिप्लाई करेंगे 6 हो जाएगा और फिर equation number 2 जो है 6P माइनस 3Q is equal to 1 अब देखिए दोनों को हम साल्ब करते हैं तो साल्ब करने के लिए जोड़ दें तो यह cancel हो जाएगा 3Q से 3Q cancel हो जाएगा अब इसको आप जोड़ें यह 15P प्लस 6P तो 15 प्लस 6 क्या हो जाएगा 21P हो जाएगा 6 प्लस 1 7 हो जाएगा तो यहां से P की value निकालेंगे 7 upon 21 हो जाएगा 7 से इसको कट कर दीजिए तो 3 हो जाएगा 7 के एकिस होता है तो P is equal to हो गया 1 upon 3 लेकिन P की value हमने माना है देखिए P के जगह पे हम 1 upon X minus 1 माने हैं तो P के जगह पे 1 upon X minus 1 is equal to 1 upon 3 कर देंगे फिर cross multiplication कीजिए X minus 1 का 1 में multiply करेंगे X minus 1 हो जाएगा फिर 3 का 1 में multiply करेंगे 3 हो जाएगा अब यहाँ से X की value निकालेंगे तो minus 1 बराबर के दोसरे तरब जाएगा 3 plus 1 हो जाएगा और 3 plus 1 4 हो जाएगा X की value 4 हो गए अब देखिए P की value मिली है 1 upon 3 इसको हम equation 1 या equation 2 किसी में भी रख सकते हैं तो चलिए P की value P is equal to 1 upon 3 equation 2 में हम रखते हैं या लिख देते हैं P is equal to 1 upon 3 है P is equal to 1 upon 3 समी करण 2 में रखने पर समी करण 2 में रखने पर देखिए समी करण 2 में रख रहे हैं तो 6 और P के जगह पे 1 upon 3 माइनस 3 Q is equal to 1 3 से इसको कट कर दीजिए 2 हो जाएगा तो 2 माइनस 3 Q is equal to 1 1 को इधर लाइए तो 2 माइनस 1 माइनस 3 Q को बराबर के दोसरे तरफ ले जाएए तो हो जाएगा 3 Q 2 माइनस 1 1 1 is equal to हो जाएगा 3 Q 3 को इधर लाइजिए 1 by 3 is equal to Q और Q की वैलू आपने माना है 1 upon y माइनस 2 तो अब ये है आपका 1 upon 3 और Q की वैलू हम रख देंगे 1 upon y माइनस 2 फिर यहां हम cross multiplication करेंगे देखिए इसका 1 में multiplication करेंगे हो जाएगा y माइनस 2 और फिर 3 का 1 में multiplication करेंगे हो जाएगा 3 और फिर देखें ये y की वैलू निकालेंगे तो 3 माइनस 2 बराबर के opposite side में ले जाएगे प्लस 2 तो y की वैलू हो जाएगी 5 और इस प्रकार देखें यहां पर हमको answer मिला है x की वैलू, x की वैलू 4 निकले थी और y की वैलू 5 निकले थी तो प्रसनावनी 3.6 के question number 1 का जो 4th part है ये सालम हुआ तो हमें उमीद है कि ये दोनो question आप सभी लोगों को बहुत अच्छी तरफ से समझ में आए होंगे आप वीडियो को like जरूर कीजिएगा चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को subscribe भी कर लिजिएगा बेल आइकल को प्रेस भी करेंगे और अगर किसी प्रकार की कोई दिक्कत सबज़ में आती है तो आप कमेंट करके हमें बतावें आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंद